नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Windows 11 अभी फाइनल रिलीज से पहले ही बहुत ज़्यादा चर्चा में है। तो ठीक उसी प्रकार Microsoft Windows 365 जो कि 2 अगस्त को फाइनली रिलीज होने जा रही है और ये क्लाउड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। अ, जिस तरह से आप ऑफिस 365 का यूज करते हैं, सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप अपने वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट के डॉक्यूमेंट को किसी भी डिवाइस के ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार Microsoft Windows 365 जो है यहाँ पर तीन वेरिएंट के रूप में यूज करने जा रही है और ये बिजनेस और इंटरप्राइज लेवल के लोगों को मिल सकती है। और साथ-साथ अ-, अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो Windows 365 ये पूरी की पूरी एक पावरफुल कंप्यूटर ही आपको क्लाउड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम में Microsoft प्रोवाइड कर रही है, जिसमें eight V C P U, thirty two G B of RAM, five hundred twelve G B of S S D storage हो सकती है मैक्सिमम जो अभी तक, अ, पावरफुल Windows 365 मशीन की बात करें तो। यहाँ पर Windows 365 की जो ऑफिशियल लोगो है वो भी आपको Microsoft के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर देखने को मिल जाती है। ये टेक्नोलॉजी अभी किस तरह से, अ, जो है मार्केट में बूम करेगी, क्या इसकी परफॉर्मेंस होगी, क्या इसकी रिलायबिलिटी होगी, ये अभी हम लोग नहीं कह सकते हैं, क्योंकि जब तक आप किसी भी टेक्नोलॉजी को पूरी तरह से यूज नहीं करेंगे आप उसके प्रॉस एंड कॉन्स को नहीं बता सकते हैं। तो ठीक उसी प्रकार जिस तरह से ऑफिस 365 Microsoft के लिए बहुत ही ज़्यादा हिट साबित हुई है, कहीं ना कहीं से वही कॉन्सेप्ट जो है Microsoft उसी से इंस्पायर होके Windows 365 आपको, अ, जो है क्लाउड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में प्रोवाइड कर रही है। तो अगर हम कहें तो ये Windows 365 पूरी की पूरी कंप्यूटर है जिसके ऊपर आप, अ, अपना ऐप्स जो है रन करवाएंगे और डेटा का यूज कर पाएंगे, डेटा को पर्सनलाइज कर पाएंगे और किसी भी डिवाइस के ऊपर आप स्ट्रीम कर सकते हैं लाइक iOS, Android और लिनक्स और विंडोज मोबाइल वगैरह के साथ। तो यहाँ पर देखिए virtual CPU, 512 GB of SSD storage and 16 GB of RAM के साथ आपको ये, अ, पावरफुल ऑपरेटिंग सिस्टम Windows 365 एक क्लाउड के रूप में जो है अवेलेबल होगी, ताकि आप अपने ओल्डर पीसी पे भी जो है ऑफिस, अ, 365 का जिस तरह से यूज करते हैं उसी तरह से Windows 365 का भी आप जो है इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आप इसके बारे में लेटेस्ट अपडेट रिसीव करना चाहते हैं तो साइन अप नाउ पर क्लिक करते हुए Windows 365 से रिलेटेड अपडेट्स आपको मिलती रहेगी, नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। साथ में आप हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें, आने वाली जो वीडियो होगी Windows 365 के भी ऊपर आपको देखने को मिल सकती है। किसी भी टेक्नोलॉजी को जब तक आप यूज नहीं करेंगे तब तक मैं इसके बारे में और कोई भी प्रॉस एंड कॉन्स अभी तक नहीं बता सकती है कि कैसी वो टेक्नोलॉजी होगी, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि ओल्डर पीसी पे भी ये किस तरह से परफॉर्म करती है। साथ-साथ, अ, यहाँ पर जिस तरह से पूरी की पूरी कंप्यूटर ही आपको जो है, अ, इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस हो जाती है, किसी भी ब्राउजर के ऊपर आप इसे एक्सेस कर पाएंगे, गूगल क्रोम, मैक्सथन, सफारी या इंटरनेट, अ, एज के द्वारा जो है Microsoft की जो एज आती है उसके ऊपर भी जो है आप इसको एक्सेस कर पाएंगे। तो अगर आपके पास, अ, फोर जी इंटरनेट कनेक्शन स्पीड है तो हो सकती है थोड़ी सी लैग हो, लेकिन बेसिक जो डेटा एंट्री वर्क होती है वो सब तो सही है। लेकिन जब आप ग्राफिक का, अ, इस्तेमाल करेंगे, जैसे कोई गेम वगैरह खेलेंगे या Graphic एडिटिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे, तो वहां पर कहीं ना कहीं जो है स-, अ, जो Windows 365 है वो लैग करेगी, क्योंकि अभी भी बहुत जगह जो है पावरफुल इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड पूरी वर्ल्ड में पहुंची नहीं है। जैसे कि हमारे इंडिया में ही अगर हम बात करें तो गांव एरिया में, रूरल एरियाज में जो है अभी भी जो है पावरफुल इंटरनेट स्पीड पहुंची नहीं है। तो ये सभी चीज़ें जो है windows 365 की जो परफॉर्मेंस है, ऑब्वियसली हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन तो बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन अगर आपकी इंटरनेट की स्पीड अगर स्लो है तो आपको ये इसमें लैग देखने को मिल सकती है। अगर आपके पास फाइव जी इंटरनेट कनेक्शन स्पीड हो, जैसे कि जियो फाइबर वगैरह का अगर आप नेटवर्क इस्तेमाल कर रहे हो, या पावरफुल वाईफाई कनेक्शन स्पीड हो, जैसे थर्टी फिफ्टी एमबीपीएस या हंड्रेड एमबीपीएस की पावरफुल स्पीड है इंटरनेट स्पीड, तो आप windows 365 का सक्सेसफुली मजा ले सकते हैं। तो बने रहिए हमारे चैनल पे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आने वाली वीडियो windows 365 के भी ऊपर आपको देखने को मिलेगी। Thank you so much for watching this video.